हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, UP Police Constable Bharti जो 2022 की आने वाली है, इसके बारे में आपको जानकारी दूंगा और इससे रिलेटेड कुछ नए फैक्ट्स लेके आया हूँ, कुछ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जिनके बारे में आपको आज जानना बेहद ज़रूरी है। जैसे कि ये वैकेंसीज कब आएंगी, इनका ये फाइनल कब होंगी या कंप्लीशन डेट क्या रहेगा, गवर्नमेंट का जो इलेक्शन है उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा इस पर, और ये जल्दी आएंगी या अभी कितना टाइम लगने वाला है, तो इन सब बारों में बात करेंगे। और जैसा कि आप थंबनेल पर देख सकते हैं कि जो ब्रेकअप मैंने दिया है वैकेंसीज़ का, कि कौन सी वैकेंसी की कितने मतलब किस पोस्ट के कितने पद आ रहे हैं, तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि जो अहम जानकारी आपको चाहिए वो इस वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगी, जिसमें आपको सिलेबस के बारे में बताया जाएगा कि सिलेबस क्या रहेगा इस बार, क्या चेंजेज होने वाले हैं, वो सिलेबस में क्या चेंज होगा या भर्ती में क्या चेंज होगा, एज में कितनी छूट मिलने वाली है, उन इन सब के बारे में बात करेंगे। और भर्ती कब आएगी, बिल्कुल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन, या भर्ती कब तक कंप्लीट होगी उसके बारे में भी बिल्कुल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन रहेगी। तो दोस्तों, भर्ती तो अभी आप देख सकते हैं कि जो आपकी वैकेंसीज है पैंतीस हज़ार प्लस तो दिख रही हैं, सैंतीस हज़ार के लगभग, लेकिन दोस्तों ये कंप्लीट कब तक होंगी या होंगी या नहीं होंगी, अभी कितना सच है इसमें कितना झूठ है, ये सारी बात करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले तो भर्ती का ब्रेकअप देख लेंगे। सैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन भर्तियां हैं और बहुत से लोग पैंतीस हज़ार समथिंग डाल रहे, लेकिन जो आपका एक्चुअल जो फैक्ट डेटा है वो यही है, जिसमें Civil Police छब्बीस हज़ार दो सौ है, ठीक है, पीएसी आठ हज़ार पाँच सौ है, Fireman एक हज़ार सत्तावन है। तो टोटल मिला के आपका जो है ये पैंतीस सैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन वैकेंसीज है। और यही आपकी अभी तक जो डेटा मिला है और गवर्नमेंट या ऑफिशियल डेटा जो भी है वो यही है जो कि वैकेंसी आज आपकी आने वाली है। तो दोस्तों ये रहा आपका ब्रेकअप। नेक्स्ट अब जो चलते हैं सिलेबस देख लेते हैं दोस्तों। तो इसमें आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा मैं सिलेबस का। ओवरव्यू ऐसे है कि हिंदी, जनरल हिंदी जो है आपकी वो थर्टी सेवन क्वेश्चन के आएंगे, रीजनिंग जो है वो फिफ्टी फाइव क्वेश्चन के आएंगे और math twenty one question, G K G S thirty seven question. तो दोस्तों UP Police की भर्ती वो लोग भी देख सकते हैं जिनका मैथ वीक है, क्योंकि क्वेश्चन जो है इसमें कम है। आपका रीजनिंग पे कमांड कमांड होना चाहिए और हिंदी पे कमांड होना चाहिए। बाकी मैथ पे अगर आप दस से बारह क्वेश्चन भी इजीली कर लेते हैं तब भी बहुत ही बेटर रहेगा। दूसरा जीके जीएस में, जीके जीएस में आपके कई सारे पार्ट आ जाएंगे। और दोस्तों इस पे UP Police की भर्ती आने के पहले जो है मैं आ, वीडियो स्टार्ट कर दूंगा, जिसमें आपका ये चारों सिलेबस के चारों सब्जेक्ट जो हैं आपके, और इनके अंदर में जितने सब्जेक्ट आते हैं, जितने पोर्शन आते हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग एक एक टॉपिक मैं कंप्लीट कराऊंगा। तो प्लीज़ जिन लोगों ने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है पहले वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, और आपको बिल्कुल बेनिफिट मिलेगा, बहुत बेनिफिशियल रहेगा ये चैनल आपके लिए। तो ये है इसका सिलेबस। टोटल आपके पास जो क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन की जो संख्या होगी वो डेढ़ सौ होगी, वन फिफ्टी क्वेश्चन, और पर क्वेश्चन जो होगा ये दो मार्क का होगा। तो टोटल आपके पास तीन सौ नंबर की जो है ये पेपर रहेंगे। तो one fifty question पर question two marks and total जो मार्क्स रहेगा आपका थ्री हंड्रेड इस हिसाब से। तो ये हो गया आपका सिलेबस। इनकी इसके बारे में एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा, जिसमें कि डिटेल्ड आपको दूंगा मैं जानकारी, किस सिलेबस में कहाँ से क्या पूछा जाएगा, उसके लिए मैं कैसे लेक्चर कंप्लीट कराने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मैंने खुद एग्ज़ाम निकाला हुआ है, इसलिए जो है मैंने यूपीएसआई का एग्ज़ाम निकाला है और यूपीपी का भी एग्ज़ाम दे रखा हूँ, कई बार निकला हुआ है। तो दोस्तों इस हिसाब से आपको मैं बता दूं कि आपको जो ज़रूर से ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, आपके फ्यूचर के लिए बेस्ट प्लान रहूँगा, प्लान रहेगा और बेस्ट वीडियोस दूंगा मैं, बेस्ट कंटेंट दूंगा। नेक्स्ट जो आप बात करते हैं मेन <coughs> सॉरी, इस भर्ती का सच क्या है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि ये हंड्रेड परसेंट आएगी आपकी वैकेंसी, ये तय हो गया है, ठीक है। लेकिन अभी जो बात कर लेते हैं कब आएगी, सबसे बड़ा क्वेश्चन कब आएगी, इसका कंप्लीशन का टारगेट क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इस वैकेंसी का जो कंप्लीशन टारगेट है वो दिसंबर 2023, इसके पहले भर्ती कंप्लीट होने वाली नहीं है। तो दोस्तों आप लोग ये मान के चलिए, क्योंकि 2024 में जो है वो इलेक्शन है, ठीक है, तो दिसंबर 2023 में ये वैकेंसी जाके आपकी फ़ाइनल होनी है, इसके पहले ये वैकेंसी फ़ाइनल नहीं होगी। तो आप लोग बिल्कुल लग जाइए। वैकेंसी जो आने की कवायद शुरू है, ये अभी तक जो पता चल रहा है ये है कि ये फरवरी तक आपकी, फरवरी 2023 तक आपकी वैकेंसीज आ जाएंगी। और जो भी कोई अपडेट मिलेगा तो वो मैं आपको बताऊंगा, बट जो कंप्लीशन है भर्ती का वो दिसंबर तक आपका रहेगा।
क्योंकि 2024 में चुनाव है तो उसके पहले ये फाइनल करेंगे, इससे पहले आपकी फाइनल नहीं होगी वैकेंसी। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए और जो लोग नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, जो भी दिक्कत आपको अगर कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो जो लोग दोस्तों नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर कीजिए। Thank you.